हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है कि 20 से 25 साल की एज में cricketer kaise bane या कौन-कौन से ट्रायल दें हम इस एज में ताकि हम cricket में आगे बढ़ सके और एक अच्छे लेवल पर खेल सकें। तो गाइस, मैं आपको बताऊंगा पूरा प्रोसेस कि हम 20 से 25 साल की एज में कौन-कौन से cricket ट्रायल दे सकते हैं और कौन-कौन से एज ग्रुप में हम खेल सकते हैं। तो गाइस, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना बिना स्किप किए हुए, और गाइस इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस, अगर आपकी एज 20 से 25 साल के बीच है, आपके पास दो चीजें बचती हैं, एक तो अंडर 23 के ट्रायल और एक ओपन एज cricket ट्रायल। इन दो एज ग्रुप में आपको ट्राई करना होता है। तो गाइस, अगर आपकी एज 20 से 22 साल के बीच में है तो आपके पास ऑप्शन बचता है अंडर 23 के cricket ट्रायल देने का, और अगर आपकी एज 23 या 24 साल के ऊपर है तो आपके पास ये ऑप्शन होता है ओपन एज ट्रायल देने का। तो गाइस, सबसे पहले क्या करें, सबसे पहले तो अगर आप 20 साल के हो तो आप सबसे पहले 23 के cricket ट्रायल में जाने की कोशिश करो वहां पर, ताकि आप अंडर 23 तक होते होते आप डिस्ट्रिक्ट खेल जाओ या जोन लेवल पर खेल जाओ, तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया बात होगी। आपको कॉन्फिडेंस भी मिलेगा और आपको मोटिवेशन भी मिलेगा कि मैं जोन या स्टेट खेल चुका हूं, तो ये बहुत ही बढ़िया बात होती है। तो गाइस, अगर आपकी एज 23 से ज़्यादा है तो भी आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपका फिटनेस लेवल अच्छा है और आप गेम अच्छी है, आप अच्छा cricket खेल रहे हो, तो आपको ओपन एज ट्रायल में जरूर मौका मिलेगा। और ओपन एज ट्रायल भी होते रहते हैं। ये रणजी ट्रॉफी या जो बड़ी बीसीसीआई लेवल की ट्रॉफी होती है उनमें ओपन एज ट्रायल होते हैं और उनमें बहुत ही बढ़िया मौका मिल जाता है अगर आप टैलेंटेड प्लेयर हो तो। तो गाइस, ज्यादातर प्लेयर 20-25 साल के बीच भी cricket छोड़ देते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि उन्हें मौका नहीं मिला और वो आगे cricket नहीं खेल पाएंगे। लेकिन गाइस, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपके अंदर अगर टैलेंट है और पैशन है cricket के लिए तो आप जरूर बड़े लेवल पर खेल सकते हो। आपके पास दो मौके तो बचते ही बचते हैं, अंडर 23 के और ओपन एज ट्रायल का, तो आप ये दो मौके ना छोड़ें। अगर आप पूरी तरह जी जान लगाकर आप इन दो मौकों में अच्छा खेल जाओगे, अच्छा परफॉर्म कर जाओगे, तो आप जोन लेवल, स्टेट लेवल और बड़े लेवल पर भी cricket खेल सकते हो। बीसीसीआई की बड़ी बड़ी ट्रॉफियां आसानी से खेल सकते हो। तो गाइस, जब भी cricket ट्रायल शुरू होते हैं तो दो एज कैटेगरी जरूर होती हैं, अंडर 23 की और ओपन एज की। तो आप होप बिल्कुल मत छोड़ें कि मैं नहीं खेल सकता cricket, आप जरूर खेल सकते हो क्योंकि ट्रायल और रजिस्ट्रेशन लगातार होते रहते हैं ओपन एज के भी। तो आप जरूर उस पर रजिस्ट्रेशन करें और पार्टिसिपेट करें, आप जरूर अच्छे लेवल पर खेल जाओगे। तो गाइस, ये थी इंफॉर्मेशन कि जब आप 20 से 25 साल के बीच हैं तो आप कौन-कौन से cricket ट्रायल दे सकते हो, कौन-कौन से लेवल पर आप खेल सकते हो। तो गाइस, आपको ये वीडियो कैसी लगी और आप कौन से एज ग्रुप के हैं वो भी कमेंट में जरूर लिखें।